आपको जानकारी होगी ट्रिगनोमेट्री सब्जेक्ट टॉपिक आप सका जो चल रहा है तो उसके रिगार्डिंग आज हम ये वीडियो बना रहे हैं ठीक है तो चलिए अब हमने एक केशन लिखा है ट्रिगनोमेट्री का अच्छा से केशन है ये प्रूब करना है ये प्रूब करना है ये लहेंगे लहेंगे टेन टू थीटा का फॉर्मले उसे लिखवाए थे हम टेन फिर फूर एकस को ऐसे लिए सकते हैं टेन टू इंटू टू यक्स बात भाई है एंगल को मैंने अलग लग कर लिया एक फॉर्मला बना रहे है टेन टू थीटा आपने पढ़ा होगा पेटे चूकि टेन टू टू अब पर फॉर्मला लगाेंगे टूर सायध्यान लिखना इस बात का यह तो टू आपका ही फामुले का यहाँ थीटा यहाँ पर 2x काम करेगा तो फामुला लगाएंगे 2 ठेन टेन टी आपने टेन को लिखना मुझे 2 एकस अब हम क्या करेंगे 2 की जगे 2 लिख दो अब ये 10 यहां ध्यान दो 10 2 theta फिर formula बन गया 10 2 x है ना तो वही बन गया 10 2 theta अब हम अलग-अलग वाला formula दा देंगे तो ये तो 2 पहले था ये 2 formula वाला 2 10 theta अब theta जगे क्या बचा आपका x बचा है upon 1 minus 10 square theta ये तो उपर की बात हो गई है ये बात बेटे upon में आएंगे अब हम बात इसकी करेंगे 1 minus 10 square theta उमीद करते हैं बात समझभाई होगी हमने यहां 10 2 theta का formula लगाया है 2 10 theta upon 1 minus 10 square theta और जो upon में जो लिखा था उसको वैसे लिख दिया अब देखो इसका में उपर उपर गुणा करा लेंगे तो ये दो दूनी 4 4 10 x upon 1 minus 10 square 2 x यह हो जाएगा और यहां पर स्वरी यहां पर 1 minus 10 square x और सबके बटे में आ जाएगा 1 minus 10 square 2 x ठीक है अच्छा यहां पर एक काम करो फिर फार्मल लगा दो नीचे यहां भी फार्मल लगा दीजी हटाए उसको यहां भी एक काम दोनों काम साथ कर रहे हैं 10 2 theta square लगा है तो टेंसल ना लो 1 minus देखो यहां पर 10 2 theta minus यह उन्हें भी से लगा लिया 10 2 theta तो भी फार्मल लगाएंगे 2 10 theta theta यह जगा क्या x रहेंगा upon 1 minus 10 square theta और उसकी पावर कितनी आ जाएगी 2 क्योंकि यह पावर आपकी 2 लगी हुई है अब इधर आईए तो यह situation आपकी बनी जाके 4 10 x upon 1 minus 10 square x upon अब देखिए हम इस bracket को open कर रहे हैं द्यान समझना 1 minus 2 कावर करेंगे 4 हो जाएगा 4 10 square x हो गया नीचे हम bracket अलग कर देंगे तो 1 minus 10 square x का whole square यह हमने अलग कर दिया बाद समझ माई होगी यह हमने square उपर का अलग कर दिया नीचे का अलग कर दिया अब देखो यहाँ पर क्या situation बनेगी 4 10 x बैसे लिख देंगे upon 1 minus 10 square x बैसे लिख दिया upon अब यहाँ से बटे करके अलग कर दिया तो इसका गुना एक में होगा कोई फरक नहीं पड़ेगा यह 1 minus 10 square x का whole square बैसे लिख देंगे minus इसका गुना इससे होगा तो भी टे क्या हो जाएगा 4 10 square x और upon में क्या चलना है 1 minus 10 square x का whole square ठीके वही अब देखो यहाँ ध्यान दो 1 minus 10 square x पर पाबर 2 वह इस पर पाबर 1 है यह एक है ना तो यह पाबर 2 वाला एक पाबर कट जाएगा एक फिर भी बच्चा होगा अब यह तो आप जानते हैं दूर दूर का गुना पास पास गुना तो यह जाएगा उपर यानि की 4 10 x अंदर क्या बन जाएगा 1 minus 10 square x अपन यह जाएगा उपर तो उपर तो कुछ है नहीं तो एक बार गया एक लिखा है अब देखो आप देख रहे होगे उपर वाला हमारा अंसर आ गया है 4 10 x 1 minus 10 square x अब बात करें नीचे के अंसर की अंसर अभी पूरा क्योंने यह रा क्योंकि इनोंने इस कोस्टक को खोल दिया है तो यहाँ आप भी खोल देंगे तो लिखेंगे 4 10 x ब्रेकिट में 1 minus 10 square x अपान यहाँ लगाएं यह formula a minus b का whole square तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे देखेंगे आपको दिखेंगा नहीं तो एक काम करते हैं इसको इधर देखते हैं तो यहाँ पर जैसा लिखा है 4 10 x 1 minus 10 square x वैसे लिख दिया नीचे मेटे formula लगा देंगे हम लोग यह formula आपको लगाएंगे a minus b का whole square तो क्या होता है a square एक का square एक ही होगा plus b square तो यहाँ square पर square हो गाएगा तो power मेटे बन जाएगा 4 और minus 2 a b तो 2 a a की जगा 1 है लिखो ना लिखो और b की जगा क्या है square एक्स ठीक है 10 square एक्स और minus के 4 10 square एक्स जे तो पाइड़े से लिखे थे अब क्या करेंगे उपर तो कुछ भी नहीं करना है क्योंकि उपर तो हमारा answer आ गया है नीचे बस इने जोड़ जाव पर वह answer आ गया देखो बन की जगाए बन लिख दिया 10 power 4 एक्स है इसको कुछ भी ना लिखो ये दोनों बेटे जुड़ जाएंगे क्योंकि इनकी ब्रादरी एक है तो जाती ब्रादरी बाले जुड़ जाते हैं या घट जाते हैं तो ये 4 है minus का ये minus का 2 है तो ये जुड़ जाएगा minus का 6 हो जाएगा 10 square एक्स तो आप देखिए का इसे सीरियल से लिख सकते हैं तो बही चीज़ आ जाएगी 1 minus के 6 10 square एक्स 10 power 4 एक्स और उपर जो वंस में है हमारा वही है तो इस तरीके से हमारा ये answer प्रूव हो गया ठीक है प्रूव तो इस तरीके से करेंगे उम्मीद किरते हैं बात आपके समझ आई होगी तो सभी लोग इसका इसकी इंस्टार रिली जागा ताकि आपके दिमाग में ये बात बनी रहे अब आगे के किश्टन को हम देखते है देखिए बटे किश्टन नमबर 2 हमने लिया है कास 4x प्रूब कराना है बन माइनस 8 साइन स्क्वार एक्स कास स्क्वार एक्स तो हम क्या करेंगे लहेंगे तो लिखेंगे टेकिंग लहेंगे लेफ्ट हैंड साइड लेने पर आपकी ये कास 4x जिस प्रकार अभी मैंने टेन 4x को दो वागों विवाजित किया था उसी प्रकार कास 4x कर दो कास्व टू इन्टू टू एक्स तो यह फार्मूला बन गया बटेक कास्व थीटा तो हम लिखेंगे कास्व थीटा की कई सारे फार्मूले हैं लेकिन हमें लगाना है बन माइनस 2Sine ustedwater 2000 का साई स्क्व थीटा का देखो जो लगाने का सीस्टम में यह रहता है एक यह एक तो यह भी उता कास्व थीटा का तू कास्व क्वयर थीटा माइनस बन लेकिन यहाँँ और बन किस कह जीए का माइनस का हमें करना यहां है प्लस का इसी लिए यह वाला फ्रम्रा लगाएंगे तो बन माइनस टू साइन स्क्वेर थीटे क्या है तू यक्स यह बात इतनी समझ भाई होगी है अब क्या करेंगे अच्छा बास सुनो जरा देखो अगर कोई साइन पर पावर साइन स्क्वेर है इसे हम साइन टू ठीटा का साइन स्क्वेर थीटा है इसका यहीं मतलब हुआ साइन थीता का इसको हम होल स्क्वेर की रूप में लिख पाएंगे तो यहाँ पे उल्ला बन जाएक हमारा तब ने to these two होता है two sine थीटा इंटू कास थीता देखो trigonometry formula पे depend है अगर आप trigonometry फार्मूले जानते हैं तो trigonometry सबसे सलब सब्जेक्ट है तो क्या करेंगे sin 2 theta का formula 2 sin theta सां थीता इंटू कास थीता theta जगाँ यहाँ पर x है का whole square 1-2 यहाँ whole square जब तोड़ेंगे तो 2-2 4 sin squared x और cos square x ठीक है क्योंकि into मैंना तो सब पे square पहुंच जाएगा दो का अंदर गुणा करा दो तो चार दूनी 8 sin square x cos square x तो यह आपका answer लाना था 1-1 sin square x into cos square x शलिए इस तरीके से आप लोग इसका इसकी उसार ले लिजिए चलिए बच्छों सुरू करते हैं हम लोग taking LHS cos 6 x ठीक है cos 6 x अब क्या करेंगे वही काम है वाना कि इसको दो खंडों मैंसे वाज़ित करो की formula बन जाए तो आपने इसे इसे ले सकते हैं cos 2 into 3 x क्योंकि cos 2 theta formula पढ़ा होगा अब 3 हम पहले नहीं लिखेंगे 3 into 2 x भी लिख सकते थे लेकिन पहले हम cos 2 into theta लिखेंगे ठीक है तो cos 2 theta का एक formula बन गया हमारे पास आपने पढ़ा होगा cos 2 theta 2 cos square theta minus 1 ठीक है तो हमने यहाँ पे sin वाला formula क्यों नहीं लगा रहे क्योंकि पेटे सारे आप देख रहे होगे answer जो वा रहा है वो cos की फार्म में आ रहा है तो हम लोग यह वाला formula नहीं लगाएंगे 1 minus 2 sin square theta वाला नहीं लगाएंगे इस बात को भी ध्यानकना है तो 2 cos square theta जिखेंगे क्या पे लिखना है या पे 3 x minus 1 तो तो दो पेटे cos इसे हम ऐसे ले सकते है है ना क्योंकि इसे whole इसके लिख दिया इसे भी लिखा था तो यह formula हमारा बन गया इसलिए मैंने लिखा cos 3 theta आपने formula पढ़ा हुआ cos 3 theta को मैंने उस दिन लिखाया था cos 3 theta के लिखाया था 4 cos cube theta minus 3 cos theta इस तरीके से यह formula का इस्तिमाल करेंगे तो यहाँ पे cos 3 theta का हम लोग formula लगाएंगे देखो यहाँ पे 4 cos cube और theta के का yaks है minus 3 cos x पे whole power 2 minus का बन अब यहाँ पे a minus b का only square लगा दो a square यानि कि 4 जोंको 16 और cos जात square करेंगे तो 3 नूनी 6 क्योंकि power को उपर power हो तो power का multiply होता है plus b square यानि कि 3 तरका 9 cos square theta सहीए तो a square plus b square minus 2ab तो 2 into a into b यानि कि 2 4 दूनी 8 8 तिया 24 और यह वेटे इनका इसमें जब गुणा होगा तो देखो power 3 और power कित्ती बन जाएगी power 4 बन जाएगी ठीके और minus के बन जो इसी चलना है तो बैसे लिख देएगी 24 दूनी 48 cos power 4x और minus का बन देखिए यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं पूरा हमारा answer वही आ रहा है बत्ति का चेक है अब यहाँ पे minus का 40 पहले लिखा है plus के 18 cos square x और minus का बन यह आपकी क्या आगई RHS आगई हैंस पूरू तो इस तरीके से आज सवाल इतना ही रखेंगे टाइम ज़्यादा हो गया है अब कल हम बात करेंगे आगे की trigonometry subject की आज के लिए इतना sufficient तो thank you so much for watching the video